आपा बात कर रहा चैंपियन ट्रॉफी के बारे में, तो पिछले वीडियो में आपा बात करी कि टीम इंडिया आपके स्कोर ने एक सौ उनतीस रन तक पहुंचा दियो। अगर थे वो वीडियो नहीं देखे तो वीडियो जरूर देखियो और वीडियो ने लाइक करियो। टीम इंडिया के खेलने के बाद में एक सौ तीस रन का छोटो सा टारगेट को पीछा करने के लिए इंग्लैंड की टीम को कप्तान कुक मैदान पर वापसी करी, लेकिन कुक दूसरी ओवर में आउट हो गो और टीम ने लगातार विकेट गवा दिया। इंग्लैंड की टीम नौ ओवर में छियालीस रन बना सकी और बीका चार प्लेयर आउट भी होगा, लेकिन इजा से मॉर्गन और रवि बोपारा की पचास रन की साझेदारी ने इंग्लैंड की टीम ने जीत के करीब पहुंचा दी और टीम लक्ष्य के करीब पहुंच गई और टीम ने लास्ट तीन ओवर में मात्र अट्ठाईस रन की जरूरत थी। तो अठारह ओवर लेके आयो ईशांत शर्मा। ईशांत शर्मा आपकी पहली बॉल बहुत ही बढ़िया फेंकी और यह बॉल ईशांत शर्मा खाली निकाली, लेकिन दूसरी बॉल पर ईशांत शर्मा का छक्को पड़ गो और अगली दो बॉल वाइड फेंक दी, जिसके कारण से अब इंग्लैंड की टीम ने सोलह बॉल में बीस रन की जरूरत थी और इधर से सबने लाग रहो कि इंग्लैंड की टीम यो मैच आसानी से जीत लेसी। लेकिन फिर ईशांत शर्मा ने मैच में वापसी कराई और मॉर्गन और बोपारा को विकेट लेके टीम की एक बार फिर से फाइनल में वापसी करा दी। ईशांत शर्मा का दूसरी बॉल में छक्को पड़ने के बावजूद भी ईशांत शर्मा आपकी अगली चार गेंद में सिर्फ एक ही रन दियो और अब इंग्लैंड की टीम ने लास्ट बारह बॉल में उन्नीस रन की जरूरत थी और कप्तान ms dhoni एक बार फिर से गेंदी रविंद्र जडेजा के हाथ में दे दी, क्योंकि रविंद्र जडेजा इस टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा विकेट आपका नाम कर रखा और ms dhoni को यो फैसलो बहुत ही सही साबित हो। रविंद्र जडेजा ये ओवर में जोस बटलर ने और टिम ब्रेसन ने तीन गेंदे के अंदर अंदर ही चलता कर दिया और आपका ओवर में मात्र चार रन दिया। जडेजा इस टूर्नामेंट में पांच मैचों में बारह विकेट लेकर गोल्डन बॉल जीती और अब इंग्लैंड की टीम ने जीतना के लिए लास्ट ओवर में पंद्रह रन की जरूरत थी और धोनी ने एक बार फिर से अश्विन के हाथ में गेंद दे दी। धोनी को यो फैसलो सबने चौंकाने वाला लाग्यो, क्योंकि लास्ट का बीसवें ओवर में स्पिनर के हाथ में गेंद कुछ असमंजस को काम हो। इस मैच में अश्विन अब तक तीन ओवर में मात्र छह रन दिया और दो विकेट भी आपका नाम कराया। तो अश्विन ने यो ओवर जही फेंक्यो, ई ओवर की दूसरी बॉल पर चौको लाग गो और तीसरी गेंद पर सिंगल आने के बाद में चौथी और पांचवी बॉल पर भी दो दो रन भाग लिया। तो इंग्लैंड की टीम ने लास्ट बॉल पर छह रन की जरूरत थी जीतबा के लिए और अश्विन यह बॉल खाली निकाल की टीम इंडिया ने चैंपियन ट्रॉफी आपका नाम करा दी और अश्विन एक बार फिर से लास्ट ओवर में पंद्रह रन बचा लिया, जिसके चलते टीम इंडिया एक बार फिर से चैंपियन ट्रॉफी का खिताब आपका नाम कर लियो। तो ये वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो चोखो लगियो तो वीडियो लाइक करियो और चैनल ने सब्सक्राइब करियो, जिससे आगे आबाला वीडियो थाने जल्दी से जल्दी मिल जावे।